क्या समाजवादी पार्टी बीजेपी में सेंधमारी की कोशिश कर रही है? क्या चाचा शिवपाल सिंह यादव छोटी बहू अपर्णा यादव को समाजवादी पार्टी में लाने में जुटे हैं? दरअसल बीजेपी नेता अपर्णा की बीजेपी से नाराजगी की खबरें लगातार चर्चा में हैं। दावा किया जा रहा है कि अपर्णा यादव यूपी महिला आयोग में उपाध्यक्ष का पद मिलने से खुश नहीं है। खबरें हैं कि अपर्णा यादव को उपाध्यक्ष का पद कद के मुताबिक कमतर लग रहा है। ऐसे में नाराज अपर्णा का अगला कदम क्या होगा, इस पर अटकलें तेज हो चली हैं। अपनी नाराजगी को लेकर अपर्णा यादव कल दिल्ली भी पहुंच गईं, जहां उनके बीजेपी आलाकमान से मिलने की खबरें हैं। इस बीच सूत्रों का दावा है कि अपर्णा यादव ने गृह मंत्री अमित शाह से फोन पर बातचीत की। फोन पर हुई बातचीत में अपर्णा ने अपनी तकलीफ बयान की। दावा किया जा रहा है कि अपर्णा यादव उत्तर प्रदेश महिला आयोग में उपाध्यक्ष पद के लिए तैयार नहीं है। सूत्रों के अनुसार अपर्णा की बात सुनने के बाद गृह मंत्री अमित शाह ने अपर्णा की पूरी बात सुन और विचार करने की बात कही। अपर्णा को बीते मंगलवार राज्यपाल के निर्देशानुसार महिला आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया था। हालांकि अपर्णा इस पद से खुश नहीं है। पद मिलने के बाद ही उन्होंने समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता और अपने चाचा शिवपाल सिंह यादव से भी मुलाकात की। इसके बाद ही कहा जा रहा था कि अपर्णा बीजेपी का दामन छोड़ देंगी। अपर्णा के मामले ने बीजेपी का धर्म संकट बढ़ा दिया है। अपर्णा भले बीजेपी में हों, लेकिन उन्होंने कभी भी अखिलेश यादव और डिंपल यादव के खिलाफ कुछ नहीं बोला, ना ही सैफई परिवार के किसी सदस्य के खिलाफ सियासी टिप्पणी की। पूछा जा रहा है कि क्या यही उन्हें अब तक बड़ी जिम्मेदारी न मिलने की वजह है। हालांकि अब तक अपर्णा ने सार्वजनिक तौर पर खुद कुछ नहीं कहा है। उनकी इस चुप्पी की वजह से सस्पेंस और बढ़ गया है। वरिष्ठ संवाददाता अभिषेक उपाध्याय के इनपुट से रिपोर्ट।